हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं notereview. दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि अगर आपके पास चार जीबी रैम है तो अगर आपने अपने सिस्टम पे आठ कर लिया, आठ के जगह सोलह कर लिया, सोलह के जगह बत्तीस, तो आपको क्या लगता है कि आपका ओवरऑल सिस्टम का परफॉर्मेंस बढ़ जाएगा या घट जाएगा? आपके मन में जो भी है ना थॉट, वो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अब एक्चुअल में यार मैंने कुछ दिन पहले अवीटा के लैपटॉप की अनबॉक्सिंग करी थी, उसमें चार जीबी रैम था। यहाँ पर मेरे पास एक सिस्टम है जिसके अंदर है 8GB RAM. इसके अलावा यहाँ पर जो मैं ये सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ फिलहाल के लिए वो है 16GB RAM के साथ आने वाला, और इवन मैंने काफ़ी सारे लैपटॉप के अंदर रैम भी अपग्रेड किया है। तो मेरे पास कुछ प्रैक्टिकल आइडिया था, तो मैंने सोचा चलो आपके साथ शेयर करते हैं कि आफ्टर ऑल अगर आप एक लैपटॉप खरीदना चाह रहे हैं या अगर आपको रैम बढ़ाना है तो कितना आपके लिए परफेक्ट रहेगा। हर एक जानकारी दोस्तों notereview स्टाइल में आपको मिल जाएगी, तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। अच्छा लगेगा वीडियो तो लाइक एंड शेयर भी जरूर कीजिएगा। अब देखो यार, मैं आपको कुछ भी बताऊं उससे पहले मैं आपको प्रैक्टिकल बताना चाहूंगा कि एक्चुअल में अगर आप क्रोम ओपन करते हैं, एमएस ऑफिस ओपन करते हैं, पीपीटी ओपन करते हैं, फोटोशॉप ओपन करते हैं, तो रैम एग्जैक्टली कंज्यूम कितना होता है। और पहली दफा अगर आपने अपना सिस्टम को रीस्टार्ट किया है तो एक्चुअल में रैम कंजम्पशन कितना होता है। तो मैंने अभी जस्ट सिस्टम को रीस्टार्ट किया, मुझे देखना था कि मेरा रैम कितना यूज हो रहा है, तो मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ। टू पॉइंट फाइव जीबी के अप्रॉक्स का स्पेस यूज हो रहा है मेरा रैम का, और आउट ऑफ ये 16 जीबी मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। अब यहाँ पर से दोस्तों मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग को जैसे ही ऑन किया तो आप देख सकते हैं कि रैम की जो यूजेबिलिटी है वो बढ़ते जा रही है। 2.9 हुआ अभी के डेट में दोस्तों। अभी मैं जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी बैकग्राउंड में चल रहा है, 3.4 जीबी मेरा रैम यूज हो रहा है आउट ऑफ 16 जीबी। अब यहाँ पर से मेरे पास ना बहुत ज्यादा स्पेस है, मैं कुछ भी ओपन कर सकता हूँ। बट सेम टाइम पे आप ये सोचो कि अगर आप ना केवल चार जीबी रैम यूज कर रहे हैं, 2.5 जीबी आपका तो विंडोज ऑलरेडी कंज्यूम करेगा, तो केवल आपके पास ना छोटा सा डेढ़ जीबी के आसपास का स्पेस बचेगा। अब उसी डेढ़ जीबी के अंदर आपको बहुत सारी चीज अगर ओपन करने होंगे तो सिस्टम चौक होता हुआ दिखेगा, आप उतना अच्छा से यूज नहीं कर पाओगे उसको। लेकिन सेम टाइम पे सिंस मेरे पास 16 जीबी है तो मैं आपको ना सारे यूज के सिनेरियो पहले समझाता हूं। तो इसको देखने के लिए दोस्तों यहां पर से आप साइड में देखो स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है, मैं यहां पर से क्रोम को ओपन करता हूं। तो जैसे ही दोस्तों मैं क्रोम को ओपन करूंगा आप देख सकते हैं कि रैम की यूजेबिलिटी ना धीरे धीरे बढ़ते जा रही है। केवल मैंने रैम के मतलब मैंने ना केवल क्रोम को ओपन किया है, मैंने कुछ भी सर्च नहीं किया है, कोई भी पेज को ओपन नहीं किया है, लेकिन रैम की यूजेबिलिटी बढ़ गई है। इसको ना मैं थोड़ा सा ना और अच्छे से आपको दिखाना चाहूंगा, आप ये चीज देख सकते हैं। अब चलो यहां पर से कुछ सर्च करते हैं, देखते हैं कि पेज अगर लोड होता है तो क्या रैम में फर्क पड़ता है या फिर नहीं। तो यहां पर से दोस्तों मैं कुछ अभी फिलहाल के लिए सर्च किया था और उसके बाद देखते हैं कि क्या रिजल्ट आता है। तो यहाँ पर से मेरा चैनल का रिजल्ट आ चुका है, इसको मैं ओपन करता हूँ और देखेंगे दोस्तों कि क्या सीन बन करके आता है। यहाँ पर से मैं थोड़ा सा ना वीडियो वाला पेज पे चला जा रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने कुछ भी पेज को ओपन किया, अगेन रैम की यूजेबिलिटी बढ़ गई। इसी तरीके से दोस्तों अगेन मैं इसी टैब को अगर दोबारा से डुप्लीकेट करता हूं, मतलब दूसरे टैब में अगेन मैं सेम चीज को ओपन करूंगा, आप देख सकते हैं कि रैम की यूजेबिलिटी बढ़ गई। सिमिलरली दोस्तों इस स्टेप को मैं ना तीन चार बार रिपीट करता हूं, देखते हैं लगभग पांच टैब अगर हम ओपन करते हैं तो क्या सीन बन करके आता है। तो जैसे जैसे मैं टैब ओपन करता जा रहा हूं दोस्तों, आप देख सकते हैं कि रैम की यूजेबिलिटी बढ़ते जा रही है। और ये यूट्यूब चैनल का जो भी मैं खोल रहा हूं इस पर बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं है, नॉर्मल चीज़ें हैं। जैसे जैसे मैं चीज़ों को और लोड करूंगा यहाँ पर नीचे जा जा करके, तो वो मेरे रैम में बेसिकली स्टोर होते जा रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ मैं ओपन कर रहा हूँ, मेरे रैम का जो मेमोरी है वो बढ़ता जा रहा है। तो इस तरीके से आप मान के चल सकते हैं केवल चार टैब मैंने ओपन किया है, आप रैम देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा मतलब यूज़ होना स्टार्ट हो गया। जैसे जैसे मैं और चीज़ों को लोड करूंगा यहाँ पर रैम की यूजेबिलिटी और बढ़ते जाएगी। तो अगर मान के चलो मैंने 10-15 टैब ओपन कर दिया, जब मैं सेल का वीडियो बनाता हूँ ना तो उस समय मुझे 10-15 टैब्स ओपन करने होते हैं, तो उस केस में ना रैम काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने लगता है। अब चलो इसको मैं ना मिनिमाइज करने वाला हूँ और कुछ चीज़ें ओपन करता हूँ। जैसे कि चलो अब यहाँ पर हम फोटोशॉप को ओपन करते हैं। तो फोटोशॉप को जैसे ही मैंने क्लिक किया, यहाँ पर आप नज़र मारना, मतलब ये जो रैम की यूजेबिलिटी है उसमें आपको काफ़ी हद तक समझ में आएगा। जैसे ही देख रहे हो आप ये ओपन हो रहा है, यहाँ पर रैम धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है और ये पूरी तरीके से ओपन हो गया है। इसको मैं ना थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ ताकि मैं आपको और भी अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों इसको मैं थोड़ा सा ड्रैग करके इस तरफ ले आता हूँ। आप देख सकते हैं मेरे पास फोटोशॉप ओपन होकर के आ गया है, यहाँ पर मेमोरी बढ़ गया है। अब यहाँ पर से अगर मैं एडिटिंग करना स्टार्ट कर दूंगा, कुछ कुछ इमेजेस इसके अंदर एक्सपोर्ट करना स्टार्ट करूंगा, एमबीज के कुछ अच्छे अच्छे फाइल्स होंगे, तो अगेन मेरा रैम का यूजेबिलिटी बढ़ता जाएगा। सिमिलरली दोस्तों यहाँ पर से मेरे पास एक सॉफ्टवेयर है कैमटेशिया, इसको भी मैं ओपन करके आपको दिखाना चाहूंगा कि अगर मैंने जैसे ही इस पर क्लिक किया, आप देख सकते हो कि रैम की यूजेबिलिटी धीरे धीरे बढ़ते जा रही है। और उसके अंदर अगर मैं काम और करना स्टार्ट करूंगा ना, रैम मेरा और कंज्यूम होना स्टार्ट हो जाएगा। सिमिलरली दोस्तों अगर मैं पीपीटी प्रेजेंटेशन ओपन करता हूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रैम थोड़ा और यूज होना स्टार्ट हो गया है। तो मैंने ना आपको एक छोटा सा आइडिया दिया है कि जितना चीज आप ज्यादा यूज करोगे एक दफा में, उतना रैम आपका कंज्यूम होना स्टार्ट हो जाएगा। अब ऐसे में दोस्तों बात निकल के ये आती है फाइनली कि हमारे लिए कितना जीबी रैम की जरूरत है, क्योंकि मेरे पास तो 16 है तो मैं तो बहुत सारे चीजें ओपन करूंगा, 10-15 टैब ओपन कर दूंगा, बहुत सारे मल्टीटास्किंग करना स्टार्ट होगा कर दूंगा, तो मुझे दिक्कत नहीं आएगी। बट आपके लिए क्या परफेक्ट है, क्या आपको 4 लेना चाहिए या 8 लेना चाहिए या 16 लेना चाहिए या 32 लेना चाहिए? तो अब यहाँ पर दोस्तों हम एक चार्ट आपको दिखाना चाहेंगे जिसके अंदर काफी कुछ मैंने एक्सप्लेन किया है, जिसको अगर आप देखोगे समझोगे तो आपको और अच्छे से क्लैरिटी मिलेगी। तो देखो यार बेसिकली ना चार जीबी वाला रैम ना बहुत लिमिटेड लोगों के लिए ही मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आप बहुत बेसिक वेब ब्राउजिंग करते हैं तो ये आप देख सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप बहुत नॉर्मल वीडियोस देखते हो, ऑनलाइन लेक्चर ये सब अटेंड करते हो, तो आपके लिए फोर जीबी रैम सफिशियंट होगा। लेकिन इसके ऊपर आप जो भी केसेस देख रहे हैं उसमें एट जीबी मैंडेटरी हो जाता है। और सिमिलरली दोस्तों मैं आपको यही बोलूंगा कि अगर आपका काम थोड़ा सा भी इसके ऊपर है, मतलब जैसे कि अगर आप फोटोशॉप ये सब करते हैं तो चार जीबी में भी हो जाएगा, दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन हाँ उसके लिए ना आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, आपकी जो यूज करने का एक्सपीरियंस है ना, ओवरऑल जो भी आपका प्रोसेसर होगा वो उतना अल्टीमेट परफॉर्मेंस आपको नहीं दे पाएगा। तो इसीलिए मैं आपको यही बोलूंगा कि बेसिकली ना आपको ये देखना है कि आपकी यूजेबिलिटी क्या है। अगर आप बहुत बेसिक काम कर रहे हैं, फोर जी बी आप खरीद सकते हैं, बट सेम टाइम पे आपको ये भी देखना है कि आप जो लैपटॉप खरीद रहे हैं उस पर कितना स्लॉट है, क्योंकि मैंने आपको बहुत सारे अलग-अलग वीडियोस में ये भी दिखाया है कि रैम कैसे अपग्रेड करते हैं, और कुछ लैपटॉप में ऐसा भी केस आता है जिसके अंदर आप रैम अपग्रेड कर ही नहीं सकते। तो आपके लिए मैं यही रिकमेंड करूंगा कि अगर आप चार जी बी भी खरीद रहे हो या आठ खरीद रहे हो या सोलह या जो भी खरीद रहे हैं, उसमें ये चीज जरूर ध्यान रखना कि आप फ्यूचर में रैम अपग्रेड कर सकते हैं। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि देखो आप तो अभी जो भी स्टैंडर्ड में पढ़ रहे होगे या काम कर रहे होगे या जो भी आप करते होंगे लैपटॉप के अंदर, तो उस केस में दोस्तों आपको आज के डेट में ही ये चीज सोचना है कि आप क्या करने वाले हो। अगर आप डॉक्टर ये सब बनना चाह रहे हो या फिर साइंटिस्ट या जो भी आपको बनना है, अगर पढ़ाई के हिसाब से देखा जाए, फ्यूचर में अगर आप कुछ बिजनेस में जा रहे हो, कुछ फोटो एडिटिंग करनी है, वीडियो एडिटिंग कर रही है, मतलब कुछ भी अगर आपको करना है तो वो आपको खुद से पूछना होगा कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या हो सकती है। तो उसी वजह से मैं आपको बोल रहा हूं अभी के हिसाब से जो सेफेस्ट साइड है ना, अगर आप मिनिमम फोर जी बी के साथ भी जा रहे हैं तो जरूर देखिएगा कि स्लॉट अवेलेबल है या फिर नहीं, अपग्रेड कर सकते हो या फिर नहीं। एंड आई थिंक आज के डेट में आप एट जी बी खरीदते हैं तो शायद से आप ज्यादा सेफर साइड में रहोगे, क्योंकि eight G B majority of task आपका हैंडल आराम से कर देगा, अनलेस कि आप बहुत ज्यादा प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग नहीं करते हैं, प्रोफेशनल फोटो एडिटिंग नहीं करते हैं, बहुत ज्यादा गेमिंग नहीं करते हैं, ट्रिपल ए टाइटल ये सब गेमिंग अगर आप नहीं करते हैं तो एट जी बी आपका सफिशियंट है। लेकिन हाँ, आपको अगर करना होगा ये सारे काम तो हो सकता है कि आपको अपग्रेड करना पड़ेगा, और उस केस में आपको ये प्रॉब्लम हो सकता है अगर आपका मदरबोर्ड या लैपटॉप सपोर्ट नहीं करता है। वैसे हाँ, आज के डेट में जितने भी लैपटॉप्स आते हैं ज्यादातर में आपको ये सारे सपोर्ट्स मिल जाते हैं। तो देखो यार, इस वीडियो का घुमा फिरा करके मोटिव यही निकल के आता है कि आपकी जो रिक्वायरमेंट होगी, आपकी जो प्रायोरिटी होगी और फ्यूचर में जो आप करना चाहते हैं उसके हिसाब से आज के डेट में ही आप ये चीज डिसाइड करो। और जो मैंने आपसे सवाल पूछा था कि आपको क्या लगता है कि चार जीबी रैम है तो आठ कर लोगे, आठ की जगह सोलह कर लोगे तो यूजेबिलिटी में क्या फर्क आएगा, फास्ट होगा नहीं होगा, तो देखो काफी कुछ मैटर करता है। अगर आपका सिस्टम स्लो चल रहा है, बहुत कुछ मैटर करता है, किस तरीके से आप यूज करते हैं, कितने ऐप्स आपने मतलब इंस्टॉल करके रखा है, कितना ज्यादा आपका कंजम्पशन हो रहा है बैकग्राउंड में जो कि आपको पता नहीं है, साथ ही साथ क्या प्रोसेसर है, एसएसडी है या फिर नहीं, इवन रैम का फ्रीक्वेंसी कितना, हर एक चीज मैटर करता है। और उसमें से एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है रैम, जिसके बारे में मैंने आपको पूरी तरीके से ज्ञान दे दिया। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। वैसे हाँ, अगर आपको रैम अपग्रेड करना है, एसएसडी अपग्रेड करना है, कुछ भी देखना है, सारे यूजफुल लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। अच्छे रैम्स के भी दे दिया है, कुछ लैपटॉप्स के भी दिए हैं जो कि पर्सनली मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड है जाकर के जरूर चेकआउट कीजिएगा। और ये वीडियो अगर आपको जेन्युइनली अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इस चैनल पे दोस्तों मैं लैपटॉप रिलेटेड कंटेंट लाता रहता हूं, तो चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.